भारत के किस राज्य में स्थित है? शोर मंदिर है, ठीक है ना, शोर मंदिर ये आपका है तमिल तमिलनाडु राज्य के महाबलीपुरम में स्थित है। आंसर यहाँ पर क्या होगा? विकल्प आपका बी नंबर होगा। जिनका भी बी आ रहा है ना, समझ जाओ बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। कंटक शोधन नामक न्यायालय का प्रचलन यहाँ पर पूछा गया है, साम्राज्य में था, किस साम्राज्य में था? तो ये आपका था मौर्य साम्राज्य में था। विकल्प आपका यहाँ पर डी नंबर करेक्ट आंसर आपका होगा। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न बताना है, निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे पुराना है? अब ये वाला प्रश्न तो कम से कम दस हजार बार हमने करवाया होगा, ऋग्वेद है ना, ये तो आपको आ ही रहा होगा। हड़प्पा सभ्यता की प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति जो है एक पदार्थ का उपयोग करके बनाई गई थी। बताइए कौन से पदार्थ का उपयोग करके बनाई गई थी? और यहाँ पर जवाब बताया जा रहा है, हाँ यहाँ पर देखिए जवाब दिया जा रहा है, कह रहे हैं बी नंबर होगा, कांसा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, वास्को डी गामा किस वर्ष कालीकट यानी आया था? सिंपल है, पांच नंबर का डी होगा, चौदह सौ अट्ठानवे में आया था। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, अठारह सत्तावन के विद्रोह को भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा किसने प्रदान की? है ना, यहाँ पर देखिए बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। और यहाँ पर देखिए सिक्स नंबर का जवाब हमारे बीच आ चुका है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। यहाँ पर आपका वी डी सावरकर होगा, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। निम्न में से किसने लंदन में विलियम हट कर्जन वाइली की हत्या की थी? सेवन नंबर का देखिए जवाब देना है, सेवन नंबर का आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा मदन लाल ढींगरा, विकल्प आपका जाएगा ए नंबर के साथ। जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद किसने अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी? देखिए मॉर्निंग में क्लास किए थे और यही वाला आपका प्रश्न करवाया था, किसने लौटा दिया था? रविंद्रनाथ टैगोर जी, बिल्कुल सही है, आठ नंबर का बी नंबर होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया। अगला प्रश्न बताइए, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? ये आपका कब हुआ था? 1931 में हुआ था, 1905 में, 47 में या 42 में? नौ नंबर का देखिए जवाब दिया जा रहा है, 1931 में हुआ था, बिल्कुल सही जवाब है, विकल्प आपका बी नंबर सही होगा। पांच मार्च 1931 को एक समझौता हुआ था जिसे गांधी इरविन समझौता के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न बताइए, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? है ना, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल आपके थे लॉर्ड माउंटबेटन। अगर यहाँ पे लगा दिया जाता प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, भारतीय लगा दिया जाता तो फिर सी राजगोपालाचारी होता, ये भी याद रखना। निम्नलिखित में से किस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती है? ग्यारह नंबर का जवाब देना है तो आपकी ईरान के साथ नहीं लगती है, नेपाल, म्यांमार, बांग्लादेश सबके साथ लगती है, ईरान कहाँ से आ जाएगा? अगला प्रश्न बताइए, नंदा देवी चोटी किस राज्य में स्थित है? हाँ देखिए जवाब देखिए, जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं और बहुत हमें खुशी मिलती है जब आप सही जवाब देते हैं। देखिए बारह नंबर का जवाब बी बी बी, क्या बात है, बिल्कुल सही जवाब है। बारह नंबर का बी नंबर बिल्कुल सही है, उत्तराखंड आपका होगा।
निम्न में से कौन सा स्थान तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है? तांबे की खान के लिए आपका खेतड़ी है, कई बार कराया हमने आपको। दो घंटे के अंतराल के लिए देशांतर दूरी कितने के बराबर होगी? चौदह नंबर का देखिए आपको बताना है, राइट आंसर क्या होगा? एक देशांतर की दूरी तय करने में पृथ्वी को चार मिनट का समय लगता है, तो दो घंटे में लगेगा 120 मिनट, और 120 मिनट का मतलब आपका कितना होगा, है ना? यहाँ पर लिखा हुआ है, हाँ चौदह नंबर का देखिए जवाब देना, राइट आंसर क्या होगा? सोलह नंबर का, चौदह नंबर का जवाब बी होगा, तीस डिग्री होगा। हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। 120 मिनट के अंदर तीस डिग्री देशांतर, हाँ बिल्कुल सही है, यहाँ पर आपका हो जाएगा, है ना। एक घंटे का पंद्रह डिग्री, दो घंटे का तीस, हमने कल ही बताया था। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप, महाद्वीप कौन सा है? पंद्रह नंबर का बताना है, तो यहाँ पर आपका जवाब होगा एशिया का है, बिल्कुल सबसे बड़ा है। भारत में जीएसटी कब लागू हुआ? भारत में जीएसटी कब लागू हुआ? और आपको देखिए ये भी बताना है कि भारत में कितने प्रकार का जीएसटी है। जीएसटी का प्रकार जैसे आपका मतलब कितने प्रकार का, आपको यही बता दीजिए, तीन प्रकार का है, चार प्रकार का है, दो प्रकार का है या एक प्रकार का है, ठीक है ना। यहाँ पर आप कमेंट में जरूर बताइएगा कि जीएसटी कितने प्रकार का है। यहाँ पर अभी आपको बताना है कि कब लागू हुआ, एक जुलाई 2017 को लागू हुआ, सोलह नंबर का ए होगा। तीन प्रकार के कि चार प्रकार के हैं? एक तो आपका सी, दो टाइप नहीं है, देखो यहाँ लिख दे रहे हैं, एक आपका है सेंट्रल गवर्नमेंट वाला सी जी एस टी है, सी जी एस टी है, यहाँ लिख दे रहे हैं, थोड़ा समझ जाइए, सी जी एस टी होता है। एक स्टेट गवर्नमेंट का होता है एस जी एस टी होता है, एस जी एस टी, ये सेंट्रल, ये, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का हो गया, ये स्टेट, एक दिन समझाएंगे आपको सब कैसे होता है ये, है ना। और कौन सा होता है, एक यूनियन टेरिटरीज होता है यूटी, और जीएसटी एक आपका ये होता है, तीन। अच्छा एक चौथा आपका होता है, चौथा कौन सा होता है? चौथा हमें भी भूल गए क्या? एक चौथा भी तो आपका होता है, है ना, एक चौथा भी होता है, उसको क्या बोलते हैं? वो जो दूसरे एक राज्य से दूसरे राज्य में के लिए जाता है ना, एक राज्य से मान लो दूसरे राज्य के लिए अगर आप टैक्स लगता है उसको क्या नाम देते हैं? उसको देते हैं आईजीएसटी, है ना, इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड जीएसटी होता है, इंटीग्रेटेड जीएसटी, जब एक राज्य से दूसरे राज्य में। चार प्रकार के हैं, याद रखिएगा। और जो स्लैब आपके बनाए गए वो अलग है, पाँच परसेंट, बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस, उसकी हम अलग बात कर रहे हैं, ये टाइप आपको बता रहे हैं। इंटीग्रेटेड जीएसटी होता है जब एक राज्य से दूसरे राज्य पे, यूनियन टेरिटरीज यानी केंद्र शासित प्रदेश, और ये होता है स्टेट, ये होता है सेंट्रल, चार प्रकार के हैं, ठीक है ना, चार प्रकार के। चलिए क्लियर हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं। आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर है बता दीजिए, मुख्यालय कहाँ पर है? सत्रह नंबर का जवाब क्या होगा? सत्रह नंबर का जवाब क्या होगा? आई यहाँ पर <clears throat> आरबीआई का मुख्यालय कहाँ पर है? आरबीआई का मुख्यालय है ना, यहाँ पर मुंबई में है, मुंबई बताया जा रहा है, बिल्कुल सही है। मुंबई कहाँ लिखा हुआ है? विकल्प आपका सी नंबर होगा।
भारतीय मुद्रा का नया प्रतीक चिन्ह किसने डिजाइन किया? यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है। क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर क्या होगा? और या हाँ अठारह नंबर का बताया जा रहा है उदय कुमार, बिल्कुल सही जवाब है। भारत में योजना आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया था? उन्नीस नंबर का देखिए बताना है, आईआईटी गुवाहाटी संबंधित आपके हैं उदय कुमार। यहाँ पर देखिए आपको बताना है भारत में स्वतंत्रता के बाद, है ना, यहाँ पर आपको बताना है योजना आयोग गठन कब हुआ था। ये आपका हुआ था पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास, याद रखिएगा पंद्रह मार्च, यहाँ लिख दे रहे हैं पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को हुआ था योजना आयोग। अब तो इसका काम ही खत्म हो गया, नीति आयोग आ गया है एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह से। आगे बढ़ते हैं, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना यहाँ पर लिखा है लाख रुपए तक का मुद्रा ऋण प्रदान करता है। बीस नंबर में बताना है, बीस नंबर का आपका होगा दस लाख, है ना, दस लाख, दस लाख, हाँ बिल्कुल सही है। भारत में किस राज्य का लोकसभा व राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सर्वाधिक है? इक्कीस नंबर का देखिए बताना जवाब क्या होगा। तो इक्कीस नंबर का जवाब आपका ए नंबर होगा, उत्तर प्रदेश होगा, है ना, उत्तर प्रदेश आपका आंसर सही होगा, ठीक है ना, उत्तर प्रदेश। राष्ट्रपति पांच वर्ष तक अपने पद पर रहता है, है ना, यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राष्ट्रपति पांच वर्ष तक अपने पद पर रहता है। बाईस नंबर का जवाब क्या होगा? तो अपने पद ग्रहण के दिन से, है ना, अपने पद के ग्रहण दिन से। अब देखिए काफी लोग कह रहे थे सर इसकी पीडीएफ आप टेलीग्राम में नहीं भेज रहे हैं, तो देखिए पीडीएफ जिसको मतलब जरूरत है, अगर चाह रहे हैं कि हमें पीडीएफ इसकी चाहिए पढ़ने के लिए, है ना, बुक अगर आप नहीं मतलब ले पा रहे हैं या पीडीएफ इसको चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, उसी नंबर पे हम आपको भेज देंगे, ठीक है ना। क्योंकि बुक की पीडीएफ है तो इनको हम आपको इंडिविजुअली भेज पाएंगे, क्योंकि वैसे जो पीडीएफ हम टाइप करेंगे वो हम आपको टेलीग्राम में भेज देंगे, है ना। तो बुक का कंटेंट रहेगा, इसलिए हम आपको व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा, जिनको जिनको भी नीड है, जरूरत हो, उनको हम भेज देंगे, ठीक है। हाँ, व्हाट्सअप नंबर सभी को पता है, डिस्क्रिप्शन में दिया है। भारत में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण किससे, यहाँ पर बताना व्यादेशित है। तेईस नंबर का देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो तेईस नंबर का आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर, राज्य की नीति के निदेशक तत्व के द्वारा। तेईस नंबर का आपका बी नंबर सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, वे विषय जिन पर केंद्र व राज्य सरकारें दोनों कानून बना सकती हैं उल्लेखित है। चौबीस नंबर का आंसर क्या होगा? तो चौबीस का आपका आंसर होगा समवर्ती सूची, विकल्प आपका सी नंबर आंसर आपका होगा, चौबीस नंबर का सी होगा। अगला प्रश्न बताइए, लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जा, जाते हैं? पच्चीस नंबर में बताना है। तो कम से कम वर्ष में दो बार, है ना, वर्ष में दो बार, पच्चीस नंबर का बी होगा। समतल दर्पण के द्वारा बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है सदैव कैसा होता है? छब्बीस नंबर का देखिए जवाब देना है, और यहाँ पर राइट आंसर भी हमारे बीच आ चुका है, है ना। छब्बीस नंबर का देखिए जवाब दिया जा रहा है, प्रतिबिंब सदैव सीधा आभासी तथा वस्तु के आकार के बराबर बनता है। आंसर आपका क्या होगा? बी नंबर सही होगा। निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति की दृष्टि सही करने के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है? देखिए निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति क्या होता है, निकट की वस्तु तो स्पष्ट दिखाई देती है लेकिन उसे दूर की वस्तु दिखाई नहीं देती है। इस दोष के निवारण के लिए, है ना, अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। किसका? अवतल लेंस। और दूर दृष्टि दोष के लिए आपका उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, यह भी याद रखिएगा। तो यहाँ पर आपका प्रश्न है दूर दृष्टि दोष, है ना, तो यहाँ पर बताइए इसका आंसर क्या होगा।
हाँ सत्ताईस नंबर का जवाब बताइए, यहाँ पर आपका होगा अवतल लेंस, है ना? निकट, सत्ताईस नंबर का बी होगा, हाँ बी होगा। देखिए यहाँ पर आपको बताना क्या था, एक मिनट, सत्ताईस नंबर है, निकट दृष्टि दोष, हाँ निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को यहाँ पर अवतल है और दूर दृष्टि के लिए क्या रहेगा आपका, उत्तल रहेगा। याद रखिएगा, दूर के लिए उत्तर, निकट के लिए अवतल। अगला प्रश्न बताइए, तरल अवस्था में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? कई बार हमने बताया है, कमरे के सामान्य ताप पर पारा जो होता है मरकरी तरल अवस्था में पाया जाता है। आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा, पारा आपका हो जाएगा, मरकरी हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए, किसकी कमी से रिकेट्स का रोग होता है? कई बार बताया, विटामिन डी की कमी से रिकेट्स आपका होता है। अगला प्रश्न बताइए, चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा जो गुर्दों से संबंधित है, है ना, गुर्दों से यानी किडनी, किडनी से संबंधित जो विज्ञान होती है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं नेफ्रोलॉजी कहते हैं। याद रखिएगा नेफ्रोलॉजी, यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर आपका होगा डी नंबर, डी नंबर बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, अप्रत्यक्ष शब्द का विलोम क्या होगा? यहाँ पर आपको बताना है, सॉरी प्रत्यक्ष लिखा है, प्रत्यक्ष का विलोम क्या होगा? छत्तीस नंबर का बताना है। तो प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष होता है। परोक्ष कहाँ लिखा हुआ है? विकल्प बी लिखा हुआ है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द यहाँ पर लिखा हुआ है, कौन सा गलत है, गलत वाला बताना है। आगे की सोचने वाले के लिए एक शब्द आपका क्या होता है, है ना, उसके लिए आपको होता है अग्र सोची होता है, अग्रगामी नहीं होता है। आंसर आपका विकल्प नंबर बी क्या है आपका, रॉन्ग लिखा हुआ है। सैंतीस नंबर का बी नंबर आपका सही होगा, बाकी सब सही है। जंगल की आग दावानल, समुद्र की आग बड़वानल, और पेट की आग जठराग्नि, ये सब सही है। आंसर आपका बी नंबर वाला आपका रॉन्ग दिया गया है। आगे चलने वाला, आगे चलने वाले के लिए हम अग्रगामी यूज करते हैं, आगे की सोचने वाला उसके लिए अग्र सोची यूज करते हैं। आगे बढ़ते हैं, कमल शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? अड़तीस नंबर का देखिए बताना है। तो यहाँ पर जो इंदीवर लिखा हुआ है ना, यही इंदीवर आपका आंसर होगा, विकल्प नंबर डी होगा, बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखिए उनतालीस नंबर का जवाब देना, वैदेही वनवास किसकी रचना है? वैदेही वनवास किसकी रचना है? उनतालीस नंबर का देखिए जवाब देना है, जवाब हमारे बीच आ चुका है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। उनतालीस नंबर का जवाब आपका ए नंबर होगा, बिल्कुल सही है। उनतालीस का कुछ लोग बी बता रहे हैं, बी नहीं ए नंबर होगा। उनतालीस का ए जिनका आ रहा है समझ जाइए, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। अगला प्रश्न बताइए, नाक का बाल होना मुहावरे का मतलब क्या होता है? है ना, अधिक प्रिय होता है, अधिक प्रिय होना, अधिक प्रिय होना कहाँ लिखा हुआ है? विकल्प आपका सी नंबर होगा। जून 2022 में आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर सामूहिक योगाभ्यास का नेतृत्व किया? इक्यावन नंबर का देखिए आपको जवाब देना है। और यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, है ना, इक्यावन नंबर का बिल्कुल सही जवाब दिया गया, यहाँ आपका आंसर होगा मैसूर होगा। इक्यावन नंबर का सी नंबर क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा।
है ना, यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा। और यहाँ पर देखिए मैसूर कर्नाटक में पड़ता है और इसका जो थीम था इस बार विषय था मानवता के लिए योग, याद रखिएगा इसका विषय था। आगे बढ़ते हैं, जापान और रूस के मध्य किस द्वीप को लेकर विवाद है? बावन नंबर का देखिए जवाब देना है, तो ये आपका है कुरिल द्वीप। कौन सा द्वीप है? कुरिल द्वीप है। मई 2022 में नाटो साइबर डिफेंस ग्रुप में शामिल होने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है? मई 2022 में दक्षिण Korea NATO cyber defence group में शामिल होने वाला एशिया का पहला देश बन गया। दक्षिण कोरिया कहाँ है? विकल्प आपका डी नंबर करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। भारतीय नौसेना के लिए प्रोजेक्ट 75 के तहत निर्मित छह पनडुब्बियों की श्रृंखला की अंतिम पनडुब्बी का क्या नाम है? चौवन नंबर का देखिए आपको बताना है, इसका नाम है आपका आईएनएस वागसीर है। याद रखिएगा आईएनएस वागसीर, विकल्प आपका डी नंबर करेक्ट आंसर आपका होगा। मई 2022 में पोप फ्रांसिस ने वेटिकन सिटी के सेंट पीटर्स बेसिलिका में आयोजित समारोह में किस भारतीय को मरणोपरांत संत घोषित किया है? पचपन नंबर का जवाब क्या होगा? और पचपन नंबर का देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है, देव सहायम पिल्लई, विकल्प आपका आंसर होगा बी नंबर। हाँ बिल्कुल सही है। देखिए जो लोग बाद में आ रहे हैं वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, लाइक शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोग यहाँ पर आपके जुड़ सकें। मई 2022 में किसने भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में पदभार ग्रहण किया है? छप्पन का जवाब बताया जा रहा है, कह रहे हैं यहाँ पर बताइए जवाब क्या होगा। सुशील चंद्रा की जगह नाम लिया बदले गए हैं, अब कौन हो गए हैं? राजीव कुमार, है ना, राजीव कुमार बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, मार्च 2022 में भारतीय नौसेना के किस जहाज को प्रेसिडेंट्स कलर से सम्मानित किया गया है? है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है I N S Valsura, I N S कौन सा है? वलसुरा है, वलसुरा, विकल्प आपका ए नंबर होगा, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। जुलाई 2022 में कौन राज्य प्राइमरी एजुकेशन में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? जुलाई 2022 में राज्य प्राइमरी एजुकेशन को लेकर ये आपका बन गया है। राज्य कौन सा है? ये आपका उत्तराखंड है, विकल्प आपका जाएगा बी नंबर के साथ। अगला प्रश्न बताइए, मई 2022 में किस राज्य में देश के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया गया? उनसठ नंबर का देखिए जवाब देना है और उनसठ नंबर का देखिए जवाब दिया जा रहा है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, हाल ही में किसे केंद्रीय सीबीएसई का नया अध्यक्ष, तो साठ नंबर तो आप बता ही देंगे, है ना, आपके कौन है? निधि छिब्बर, विकल्प आपका यहाँ पर सी नंबर होगा। अगला प्रश्न बताइए, किस भारतीय राज्य में गमोचा एक सांस्कृतिक प्रतीक है? किस भारतीय राज्य में गमोचा एक सांस्कृतिक प्रतीक है? इकसठ नंबर का जवाब देना है और ये आपका है असम राज्य, असम का है। अगला प्रश्न बताइए, कौन सा राज्य हरियाणा के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? बासठ नंबर में देखिए, हरियाणा राज्य की सीमा पंजाब, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, है ना, और राष्ट्रीय राजधानी से दिल्ली से स्पर्श करती है। अतः स्पष्ट है हरियाणा राज्य जो है मध्य प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है। आंसर जाएगा बी नंबर के साथ, बिल्कुल सही है।
यूनेस्को का मुख्यालय, यहाँ पर देखिए आपको कमेंट करके बताना है एमपी के सीएम कौन है। यूनेस्को का मुख्यालय आपको बताना है, सिक्सटी थ्री का आंसर क्या होगा, इसका मुख्यालय आपका पेरिस में है ना। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है। और एक आता है यूनिसेफ, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है, जहाँ पे आपका एफिल टावर है, बहुत बड़ा है, आप देख सकते हैं जाके। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से किस विषय पर नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है? चौंसठ नंबर का जवाब देना है। और यहाँ पर देखिए जवाब बताया जा रहा है शिवराज सिंह चौहान, बिल्कुल सही बात है, है ना, शिवराज सिंह चौहान है वहाँ के आपके सीएम। निम्नलिखित में से किस विषय पर नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है? चौंसठ नंबर देखिए जवाब देना है। तो गणित के क्षेत्र में नहीं दिया जाता है, और गणित के क्षेत्र में दिया जाता है एक इसी तरीके का पुरस्कार है, उसका नाम है एबेल पुरस्कार। एक बार पूछा गया था कि एबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो गणित क्षेत्र में दिया जाता है, ठीक है ना, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। नोबेल आपका साहित्य है, शांति है, भौतिकी है, रसायन, चिकित्सा, अर्थशास्त्र है ना, इस इनमें आपका दिया जाता है। भूटान के राष्ट्रीय पक्षी का नाम बताना है, तो यहाँ पर है, राष्ट्रीय पक्षी कौन है बताइए? काला कौवा है। एक गाना आया था सच बोल कि काला कौवा काट खाएगा, है ना, ये गाना आप लोगों ने जरूर सुना होगा, उम्मीद है सुना होगा क्योंकि हमने बहुत सुना है। सोमनाथ मंदिर किस राज्य के तट पर स्थित है? छाछठ नंबर का देखिए जवाब देना है। और छाछठ नंबर ये भगवान शिव को समर्पित है, और ये मंदिर कहाँ पर है? गुजरात के तट पर स्थित है, गुजरात होगा आंसर आपका होगा यहाँ पे, राइट आंसर आपका होगा, ठीक है ना। यहाँ पे काला कौवा काट खाएगा, हाँ ये गाना आपने सुना होगा, जब डांस वगैरह रहते थे ना शादी वगैरह में, तो ये गाना बहुत बजता था, तो डांस वगैरह इस गाने हमने बहुत किया था। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया जाता है? सिक्सटी सेवन का बताना है, और यहाँ पे आंसर होगा आपका पंद्रह मई, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। पुस्तक sunrise over Ayodhya nationhood in our times नामक पुस्तक किसने लिखी है? <laughs> और यहाँ पर देखिए अड़सठ नंबर जवाब दिया जा रहा है सलमान खुर्शीद, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, बिल्कुल राइट आंसर दिया गया है। अड़सठ नंबर का आपका होगा, बिल्कुल सही है, हाँ बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न आपसे आपको बताना है, हीरो इंडियन सुपर लीग 2021-22 के आठवें संस्करण का खिताब किसने जीता है? है ना, उनहत्तर नंबर के देखिए जवाब देना है, और यहाँ पे राइट आंसर हमारे बीच आ चुका है हैदराबाद एफसी, है ना, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। इकतीसवां सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया है? सत्तर नंबर का देखिए जवाब देना है। और ये जो मिला है आपका हिंदी के वरिष्ठ कवि एवं लेखक हैं आपके प्रोफेसर दरस मिश्र को दिया गया है 2021 के लिए, है ना, इकतीसवां सरस्वती सम्मान। ये उनकी जो सम्मान है ना, उनकी कविता संग्रह थी मैं तो यहाँ हूँ, है ना, उसी में मिला है। तो आंसर आपका होगा सी नंबर। में से किसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? चालकोलिथिक कहिए या कैलकोलिथिक कहिए, बात एक ही है। और ये कहा जाता था आपका ताम्र पाषाण युग को, याद रखिएगा ताम्र पाषाण युग को कहा जाता था। विकल्प आपका यहाँ पर सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, हर्षचरित नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखी है आपकी बाण भट्ट ने। विकल्प आपका यहाँ पर क्या होगा? बी नंबर आपका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पानीपत के तीसरे युद्ध में निम्न में से किसने मराठों को हराया था? देखिए पानीपत के तीन युद्ध हुए थे, 1526, 1556 और तीसरा हुआ था 1761 में। तीसरा युद्ध कब हुआ था आपका? 14 जनवरी 1761 में आपका हुआ था। अब प्रश्न पूछा गया है कि तीसरे युद्ध में किसने मराठों को हराया था? मराठे तो हारे थे, ये तो कंफर्म है। और किसने हराया था? ये आपका अफगानों ने हराया था। विकल्प आपका ए नंबर होगा। हाँ बिल्कुल देखिए सही जवाब दिया गया है, ओम नमः शिवाय, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, अठारह सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई? तो ये सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी 10 मई को, मेरठ से प्रारंभ हुई थी। विकल्प आपके यहाँ पर सी नंबर होगा। इस्तेमरारी बंदोबस्त किसने लागू किया? पांच नंबर का देखिए जवाब देना है क्या होगा? तो ये लागू किया था आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। विकल्प आपके यहाँ पर सी नंबर होगा। निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक कहलाता है? छह नंबर का देखिए जवाब देना है, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा राजा राम मोहन राय। विकल्प आपका क्या होगा? बी नंबर करेक्ट आंसर आपका होगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ किया था? कई बार हमने आपको बताया है कहाँ से प्रारंभ किया था, है ना। बिल्कुल देखिए सही जवाब दिया गया है सेवन नंबर का आपका 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से, है ना। तो आंसर आपका क्या होगा? आंसर देखिए आपको बताना है, ये डांडी गुजरात के पास पड़ता है, यहाँ पे आंसर आपका बी नंबर होगा, सेवन नंबर का बी। 1904 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित किया गया था, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर आपका होगा महाराष्ट्र में। विकल्प आपका यहाँ पर डी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। क्वेश्चन नंबर देखिए नाइन आपसे पूछा गया, निम्नलिखित में से किस एक ने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहा था? किसने कहा था? तो ये कहा था उन्नीस सौ अड़तीस में कहा था आपका, किसने कहा था, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब बिल्कुल सही दिया गया, रविंद्रनाथ टैगोर, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नांकित में से <clears throat> किस एक्ट के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है, है ना, गवर्नर को। देखिए यहाँ पर आपको बताना है किस एक्ट के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई थी। तो यहाँ पर 10 नंबर का जवाब क्या होगा? 10 नंबर का जवाब बिल्कुल सही दिया गया है, इंडियन काउंसिल एक्ट 1861। विकल्प आपका यहाँ पर बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। यह अध्यादेश छह माह तक लागू रह सकते थे, ठीक है ना। यहाँ पे आंसर आपका विकल्प आपका बी नंबर सही होगा। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है, कहाँ पर स्थित है? विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका है माउंट एवरेस्ट है, 8848 मीटर है इसकी ऊंचाई, है ना। ये माउंट एवरेस्ट कहाँ पर? नेपाल में है, याद रखिएगा। विकल्प आपका यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर आपका आंसर सही होगा। हाँ बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, बिल्कुल राम राम, बिल्कुल देखिए जवाब बिल्कुल सही दिया गया है। <clears throat> हाँ कमेंट करते रहिए, जवाब देते रहिए, है ना, बिल्कुल। यहाँ पर देखिए किस ग्रह के चारों ओर वलय है, यहाँ पर देखिए आपको बताना है किस ग्रह के चारों ओर क्या है, वलय है, बता देंगे, सिंपल है। ये आपका शनि ग्रह होगा, है ना। यहाँ पर देखिए शनि ग्रह, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। यहाँ पर डी नंबर आपका करेक्ट आंसर आपका होगा। तमिलनाडु में जाड़ों में वर्षा क्यों होती है, है ना, क्यों होती है आपको बताना है। तो इसका सबसे बड़ा रीजन यही है, उत्तर पूर्वी मानसून से, है ना, उत्तर पूर्वी मानसून से।
नेक्स्ट प्रश्न है, नर्मदा की ओर बहने वाली नदी कौन सी है? नर्मदा की ओर बहने वाली, है ना, नर्मदा की ओर बहने वाली नदी है। यहाँ पर आपको बताना है चौदह नंबर का आंसर क्या होगा। तो नर्मदा देखिए, नर्मदा और ताप्ती जो है ना पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां हैं और ये नदियां अरब सागर में गिरती हैं। तो आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। भारत वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार देश में कुल वनावरण क्षेत्र कितने हैं? पंद्रह नंबर का, तो ये आपका इक्कीस दशमलव सात एक परसेंट है। याद रखिएगा इक्कीस दशमलव सात एक परसेंट आपका है। हाँ बिल्कुल, देखिए बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सोलह नंबर बताइए, भारतीय आर्थिक समीक्षा प्रकाशित करता है। क्वेश्चन नंबर देखिए सोलह नंबर जवाब देना, आंसर क्या होगा? ये करता है आपका इकोनॉमिक्स जो सर्वे है वित्त मंत्रालय के द्वारा, है ना। ये कल की क्लास में भी क्वेश्चन कराया था। ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर सही होगा। वित्तीय वर्ष दो हजार बीस इक्कीस के अनुसार भारत का सबसे बड़ा मक्का उत्पादक राज्य कौन सा था, है ना। बीस इक्कीस के अकॉर्डिंग आपको बताना है। सेवेंटीन नंबर का आंसर क्या होगा? तो इसमें आपका क्या था, भारत, भारत का सबसे बड़ा कौन सा था? कर्नाटक। कर्नाटक यहाँ पे क्या होगा आंसर आपका बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। जीएसटी क्या है? देखिए जीएसटी क्या है आपको बताना है। जीएसटी क्या होता है? गुड एंड सर्विस टैक्स होता है और भारत में आपके एक तरीके से अप्रत्यक्ष कर है, है ना, अप्रत्यक्ष कर है। और एक जुलाई 2017 से आपका क्या जीएसटी आपका लागू हुआ। तो आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर, आंसर आपका बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। नीति आयोग के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन है, है ना। नीति आयोग के अध्यक्ष पूछा गया है, तो अध्यक्ष की अगर हम बात करेंगे तो आपके नरेंद्र मोदी यानी प्रधानमंत्री होते हैं, है ना। एक आपके उपाध्यक्ष हैं, आपके सीईओ हैं। तो उपाध्यक्ष की बात करेंगे तो उपाध्यक्ष सुमन बेरी हैं और सीईओ की बात करेंगे तो परमेश्वर अय्यर हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना। अध्यक्ष की बात करेंगे तो मोदी जी हैं, भारत के प्रधानमंत्री। भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? बीस नंबर के देखिए जवाब देना है। तो इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, है ना, इसका हुआ था एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। ऑप्शन देखिए कहाँ लिखा हुआ है, विकल्प आपका बी होगा। भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? यह आपका चौबीस अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, लोकसभा के अध्यक्ष को कैसे हटाया जा सकता है, है ना। बाईस नंबर का देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा। बाईस नंबर का देखिए जवाब दिया गया है, यहाँ पर आपका है लोकसभा के सभी सदस्यों के द्वारा बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा। विकल्प आपका यहाँ पर बी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित आपका नहीं है? कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद आपका दिया गया है उनतालीस का ए, है ना, और अनुच्छेद चालीस, इस तरीके से आपको दिए गए हैं और आपको बताना है इनमें कौन सा सही सुमेलित आपका नहीं है। अनुच्छेद उनतालीस से चालीस, चवालीस, अड़तालीस, ये आपके ऑप्शन दिए गए हैं और आपको बताना है इनमें कौन सही सुमेलित नहीं है। हाँ, तेईस नंबर का देखिए जवाब बिल्कुल सही दिया गया है। आर्टिकल नंबर अड़तालीस वाला जो है ना आपका ये सुमेलित नहीं है। आर्टिकल अड़तालीस आपका किससे संबंधित है, याद रखिएगा, कृषि और पशुपालन का संगठन है। कृषि और पशुपालन का क्या संगठन है? कृषि और पशुपालन का संगठन है, ठीक है ना, पशुपालन का संगठन है, ये इससे संबंधित है। आर्टिकल अड़तालीस है ना, ये आपका रंग है। कार्यपालिका से न्यायपालिका का जो पृथक्करण है ना, ये आपका आर्टिकल नंबर कौन सा है, पचास में, ये आर्टिकल नंबर आपका पचास में बताया गया है।
केंद्र राज्य संबंध किस अनुसूची में है? यहाँ पर देखिए चौबीस नंबर का जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? हाँ बिल्कुल सही है, यह आपका सातवीं अनुसूची में। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा आपका? ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। लोकसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या कितना होता है? एक बटा दस होता है, कई बार कराया है। कोरम का मतलब होता है कम से कम वन बाई टेन तो सदस्य आपके होने ही चाहिए उपस्थिति। अगला प्रश्न है, यदि एक बर्तन में तैरती हुई बर्फ पिघलती है तो उस बर्तन में पानी का स्तर बताइए बढ़ता है या कोई परिवर्तन नहीं होता है, पहले बढ़ता है या फिर घटता है? तो 26 नंबर में आपका आंसर क्या होगा? कोई परिवर्तन नहीं होता। यह प्रश्न अभी हाल ही में किसी एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है ना। जब एक बर्तन में बर्फ तैरती तैरती हुई बर्फ पिघलती है तो उसके बर्तन के पानी के स्तर में कोई परिवर्तन आपका नहीं होगा। सोल्डर किन धातुओं से मतलब बना होता है, है ना? तांबा और जस्ता से पीतल बना होता है, है ना। यहाँ पर टिन और जस्ता होना चाहिए। विकल्प नंबर यहाँ पर क्या होगा? एक मिनट, सोल्डर पूछा गया है तो टिन और सीसा होगा, टिन और सीसा होता है, है ना। सत्ताईस नंबर का डी नंबर होगा, सत्ताईस नंबर का डी होगा, टिन और सीसा से बना होता है सोल्डर आपका, तांबा जस्ता से पीतल बना होता है। हाँ बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न बताइए, उष्मा का सबसे अच्छा चालक बताइए इनमें से कौन सा होगा? अट्ठाईस नंबर का तो ये चांदी होगा, कई बार बताया है। निम्नलिखित में से किसको कोशिका का शक्तिग्रह कहा जाता है? शक्तिग्रह किसको कहा जाता है? उनतीस नंबर में ये सूत्र कणिका, जिसको आप माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं, क्या कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, इसी को तो कहते हैं ना कोशिका का पावर हाउस, कोशिका का पावर हाउस। उनतीस नंबर का बी होगा। सूत्र कणिका हिंदी है माइटोकॉन्ड्रिया का। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, स्कर्वी एक बीमारी है, है ना। स्कर्वी क्या है? एक बीमारी है जो गंभीर और स्थायी कमी के कारण होती है। यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, स्कर्वी, स्कर्वी जो होता है आपका तीस नंबर विटामिन सी कमी से हो जाता है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। अगला प्रश्न बताइए, देखो यहाँ से मैथ के प्रश्न स्टार्ट है, हालाँकि हम आपको मैथ की जो क्लास है सुबह करा ही रहे हैं, है ना, मैथ क्लास आपकी चली रही है, <clears throat> इसलिए इसमें कोई इशू नहीं होना चाहिए। मैथ क्लास आपके ऑलरेडी हम पढ़ा ही रहे हैं, तो मैथ के क्वेश्चन आप कर लीजिएगा, है ना, मैथ के क्वेश्चन आप कर सकते हैं, इनको आप लगा लीजिएगा, ठीक है ना, मैथ के क्वेश्चन आप लगा सकते हैं, आराम से लगा लीजिएगा। चलिए यहाँ पर बताइए छत्तीस नंबर, निम्नलिखित विलोम युग्मों में से एक शब्द युग्म शब्द नहीं है। यहाँ पर देखिए आपको बताना है, यहाँ पर देखिए छत्तीस नंबर का जवाब दीजिए क्या होगा। तो छत्तीस नंबर का यहाँ पर क्या होगा बताइए। नूतन का विलोम पुरातन होता है, सनातन कब से होने लगा? यही वाला आपका सही नहीं है। जिसका कोई शत्रु पैदा ही ना हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? हाँ इसका आंसर क्या होगा? इसका होगा आजाद शत्रु होगा, आजाद शत्रु, ठीक है ना, विकल्प आपका ए नंबर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सूर्य का पर्यायवाची नहीं है? है ना, यहाँ पर देखिए सूर्य का पर्यायवाची नहीं है, अड़तीस नंबर का देखिए जवाब देना है। तो यहाँ पर देखिए सूर्य का विभाकर, विभाकर जो आपका है ना, ये सूर्य का नहीं है, विभाकर जो है सूर्य का नहीं है, बल्कि चंद्रमा का पर्यायवाची है, ये चंद्रमा का होता है, ठीक है ना, ये किसका है? चंद्रमा का है, इसलिए आंसर हमारा यहाँ पर क्या होगा? बी नंबर होगा। निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द का चयन करना है, उनतालीस नंबर का आंसर बताना है क्या होगा।
तो यहाँ पर जो पहिया है ना आपका, ये क्या है? पुल्लिंग है, बाकी सब आपके स्त्रीलिंग है। नेक्स्ट प्रश्न है, निष्कपट निष्कपट शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? चालीस नंबर में बताना है तो इसका क्या होगा? नी प्लस कपट होगा। विकल्प आपका ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। यहाँ पर विसर्ग संधि आपकी होगी। यहाँ पर देखिए बताना है, मार्च 2022 में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर ने कहा रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन किया है। इक्यावन नंबर का देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? चलिए बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट आंसर देखिए जवाब दिया जा रहा है। कमेंट हालांकि हम सभी के पढ़ रहे हैं, नाम नहीं ले रहे अलग बात है, है ना, कमेंट आप सभी के पढ़ रहे हैं। इक्यावन नंबर देखिए आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा। इक्यावन नंबर का देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है और बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। यहाँ पर आपका होगा बेंगलुरु, विकल्प आपका क्या होगा? सी नंबर होगा। बावन नंबर का, इक्यावन नंबर का सी होगा। बावन का बताइए, मार्च 2022 में बाजार पूंजीकरण के संदर्भ में कौन सा देश विश्व का पांचवा सबसे बड़ा शेयर बाजार बन गया है? तो बावन नंबर का आंसर आपका होगा बी, भारत। महिलाओं के पूर्ण स्वामित्व वाले देश के पहले औद्योगिक पार्क की स्थापना कहां पर की गई है? तो इसकी स्थापना जो की गई है आपकी कहाँ है? हैदराबाद में, ठीक है ना, हैदराबाद में की गई है। यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? डी नंबर आपका सही होगा। अप्रैल 2022 में जारी छत्तीसवीं वार्षिक फोर्ब्स अरबपतियों की सूची 2022 में मुकेश अंबानी किस स्थान पर हैं? चौवन नंबर का देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर मुकेश अंबानी जो है आपके 90.7 बिलियन डॉलर के साथ आपके दसवें स्थान पर है ना। कौन से नंबर पे आपके हैं? दसवें स्थान पर है। यहाँ पर बी नंबर आपका होगा। कितने बिलियन डॉलर हैं? 90.7, यहाँ लिख दे रहे हैं 90.7 बिलियन डॉलर, ठीक है ना। बिलियन, मिलियन और बिलियन में अंतर होता है, याद रखिएगा। मिलियन और बिलियन में, एक मिलियन में 10 लाख होते हैं और एक बिलियन में बताइए एक बिलियन में कितने करोड़ होते हैं? एक बिलियन में कितने करोड़ होते हैं? कमेंट करके बताइए, एक बिलियन बराबर कितने करोड़ होते हैं, कितने करोड़ रुपए होंगे जिसे आप उसे एक, एक मतलब बिलियन कह देंगे। जनवरी 2022 में इसरो के किस संचार उपग्रह को सेवा मुक्त कर दिया गया है? पचपन नंबर का देखिए जवाब देना है, है ना। यहाँ पर देखिए जवाब बिल्कुल सही दिया गया है, इनसेट फोर भी होगा, हाँ बिल्कुल सही है। पचपन नंबर का आपका ए नंबर सही होगा। हाँ बिल्कुल, इनके पास दिल नहीं है, बिल्कुल बात सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ सर मेरा भी नाम ले लीजिए एक बार, बिल्कुल आपका देखिए नाम तो हमेशा हम लेते रहते हैं, है ना। एम एस यादव सी एम, बिल्कुल देखिए सलोनी, सभी लोग देखिए नाम नाम लेते हैं, टाइम बहुत वेस्ट होता है, इसलिए नाम नहीं ले रहा, सिर्फ पढ़ाने में ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। कमेंट करते रहिए। भारत की पहली स्टील फ्लैग रोड किस शहर में बनाई गई है, है ना। पढ़ाई पे देखिए हमें आपको नंबर बहुत अच्छे स्कोर दिलाना है, इसलिए पढ़ाई पे ज़्यादा हम कंसंट्रेट करते हैं, है ना। चाहते हैं टाइम बर्बाद ना हो, सीधे आपको क्वेश्चन आए खटाखट आंसर बताएं। छप्पन नंबर का क्या होगा? सूरत होगा। सूरत कहाँ पर है? गुजरात में है। देश के पहले सी वीड पार्क की स्थापना किस राज्य में की जाएगी? सत्तावन नंबर का देखिए जवाब देना है, ये की जाएगी आपकी तमिलनाडु। तमिलनाडु के सीएम कौन है? एम के स्टालिन है, याद रखिएगा। सत्तावन नंबर का यहाँ पर डी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा।
है ना। ये जो स्थापना है पार्क की प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत आपकी की जाएगी, सी वीड पार्क। अगला प्रश्न है, जून 2022 में कौन सा देश भांग की खेती को वैध करार देने वाला पहला एशियाई देश बन गया है? अट्ठावन नंबर का जवाब क्या होगा? ये बन गया है आपका थाईलैंड बन गया। बी नंबर यहाँ पर क्या होगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा थाईलैंड। यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, भारत के पहले विश्व शांति केंद्र की स्थापना किस शहर में की जाएगी? उनसठ नंबर का बताना है। और देखिए उनसठ नंबर का देखिए, हाँ उनसठ नंबर का देखिए जवाब यहाँ पर दिया गया है और बताया जा रहा है उनसठ नंबर का जवाब होगा गुरुग्राम। गुरुग्राम पहले ये नाम इसका गुड़गांव था, है ना, अब इसका नामकरण काफी दिन हो गया चेंज किए हुए, हरियाणा में पड़ता है, गुरुग्राम हो गया है। मई 2022 में किस राज्य में ई अधिगम योजना शुरू की गई है? साठ नंबर का जवाब क्या होगा? तो ये पांच मई 2022 को हरियाणा के जो मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर ने विद्यार्थियों को टैबलेट वितरित कर ई अधिगम योजना की शुरुआत की, है ना। टैबलेट मिला है, हरियाणा होगा, बिल्कुल आंसर आपका बी नंबर सही है। फिनलैंड के बारे में हमने बहुत चर्चा किया, नोकिया मोबाइल कंपनी आपकी फिनलैंड की थी। और यहाँ पर राजधानी पूछ लिया गया इक्यानवे, है ना, इक्यानवे। फिनलैंड की राजधानी क्या? हेलसिंकी है, है ना, हेल हेलसिंकी, यहाँ पे राइट आंसर आपका होगा। झीलें भी सब ज्यादा फिनलैंड में ही है। निम्नलिखित में से कौन सा युग में सही रूप से मेल खाता है? बासठ नंबर का देखिए, कथक उत्तर प्रदेश है, मेल खाता है, सही रूप से मेल खाता है, ये आपको बताना है। कथकली केरल है, ये सब उल्टा सीधा क्या लिखे हैं, है ना, ये सब उल्टा सीधा क्यों लिख दिए हैं, सब गलत सलत लिख दिए हैं। एक तो सही होगा, अब वो सही आपका है भरतनाट्यम वाला, भरतनाट्यम तमिलनाडु सब सही है, बाकी सब उल्टा सीधा लिख रखा है, है ना। ये इसका देखो, ये उत्तर प्रदेश का होता है, केरल लिख रखे हैं, मतलब कुछ भी लिख रखे हैं। कथकली केरल का है तो उसको उत्तर प्रदेश लिख रखे हैं, कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश का है तो उड़ीसा लिख रखे हैं। ये सब रंग था, सिर्फ तीसरा वाला सही था। हाँ बिल्कुल सही है। विश्व खाद्य कार्यक्रम संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है, है ना, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय रोम में, इटली, है ना, इटली, इटली रोम कहाँ लिखा हुआ है, कहीं लिखा भी है? अच्छा ये लिखा तो है, विकल्प आपका डी नंबर सही होगा। गुदई महाराज कौन सा यंत्र बजाते थे? चौसठ नंबर का देखिए जवाब देना है, गुदई महाराज कौन सा यंत्र बजाते थे? और यहाँ पर बताया जा रहा तबला बजाते थे। क्या बात है, बिल्कुल सही जवाब है, तबला। हाँ तबला बजाते थे, बिल्कुल सही है। साहित्य में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय का नाम बताइए। पैंसठ नंबर का कई बार बताया है, उनकी काव्य पुस्तक गीतांजलि थी, उन्नीस सौ तेरह में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, अब नाम तो याद ही आ गया होगा, रविंद्रनाथ टैगोर, बिल्कुल सही है। बांधों को आधुनिक भारत के मंदिर किसने कहा था, है ना। छियासठ नंबर का देखिए जवाब देना है, ये हमारे भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। देखिए भारत में कुल ऐसे तीन प्रधानमंत्री हुए जिनकी कार्यकाल के दौरान मृत्यु हो गई है, है ना। पहले आपके कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, है ना। दूसरे नंबर पे कौन थे आपके? <clears throat> Lal Bahadur Shastri, फिर मोरारजी देसाई, है ना। ये तीन ऐसे प्रधानमंत्री थे जिनके कार्यकाल के दौरान की मृत्यु हो गई थी। राष्ट्रपति में आपके दो हैं।
जून 2022 में आयोजित टेनिस की ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता फ्रेंच ओपन 2022 के पुरुष एकल खिताब किसने जीता? सड़सठ नंबर का देखिए जवाब देना है और यहाँ पर सड़सठ नंबर का देखिए जवाब हमारे बीच आ चुका है, है ना। यहाँ पर आपका है राफेल नडाल। किसने जीता है? राफेल नडाल स्पेन के हैं। नोवाक जोकोविच सर्बिया के। कई बार तो इनका देश का नाम ही पूछ लिया जाता है, कौन से कहाँ के देश के, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला प्रश्न बताइए, पुस्तक mind master winning lessons from a champion life के लेखक कौन है? अड़सठ नंबर का देखिए जवाब देना है। तो इसके जो लेखक हैं आपके, है ना, भारतीय शतरंज खिलाड़ी हैं आपके। अब शतरंज खिलाड़ी अगर हमने नाम लिया है तो आपके दिमाग में याद आना आ जाना चाहिए, विश्वनाथन आनंद की बात कर रहे हैं। विकल्प आपके यहाँ पर डी नंबर सही होगा। अप्रैल 2022 में पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? ये दिया गया है आपके भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। विकल्प आपका यहाँ पर आपका आंसर जाएगा बी नंबर के साथ, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। और अगला प्रश्न है, मई 2022 में संपन्न हुई इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल जिसे आप कहते हैं शॉर्टकट में, पंद्रहवें संस्करण खिताब किसने जीता है? सत्तर नंबर का जवाब देना है और राइट आंसर बताना है क्या होगा। पहली बात तो देखिए आईपीएल का जो पंद्रहवां संस्करण का फाइनल मैच था आपका नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद गुजरात में खेला गया। अब फाइनल मुकाबले में गुजरात टाइटंस ने राजस्थान रॉयल्स को सात विकेट से पराजित कर कर पहली बार इस लीग का खिताब जीता है। तो आंसर आपका क्या होगा? आंसर आपका यहाँ पर गुजरात टाइटंस होगा, विकल्प आपका बी। इन वेदों को संयुक्त रूप से वेद त्रयी कहा गया है, तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर, ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद, है ना। इसके लिए हमने आपको एक ट्रिक बताई थी, अगर आपको याद होगा, है ना। जैसे आप शायरी लिखते हैं ना, शायरी ऐसे लिखा जाता है, शायरी सा, मान लो सा से आपका हो गया सामवेद, या से यजुर्वेद, और री, री का मतलब ऋग्वेद, है ना, री का मतलब ऋग्वेद। तो ऐसे याद रखिए, वेद त्रयी जो होता है इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न बताइए, पुष्यमित्र शुंग के द्वारा मारा जाने वाला अंतिम मौर्य शासक कौन था? है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर विकल्प नंबर आपका बी नंबर हो जाएगा, बृहद्रथ था आपका आंसर होगा बी नंबर। निम्नलिखित में से किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? बहुत आसान प्रश्न है, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त को। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग ने किस सम्राट के शासनकाल के दौरान भारत की यात्रा की थी? चार नंबर का जवाब आपका हो जाएगा हर्षवर्धन। हर्षवर्धन जिनका भी आ रहा ना, समझ जाइए बिल्कुल सही जवाब दिया जा रहा है। हाँ बिल्कुल, गुड इवनिंग। यहाँ पर देखिए जवाब बिल्कुल सही जवाब दिया गया। अगला प्रश्न बताइए, निम्नलिखित में से कौन दिल्ली के लोधी वंश का अंतिम शासक था? देखिए यहाँ पर आपको बताना है क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या होगा। लोधी वंश का अंतिम शासक आपका इब्राहिम लोधी था। संस्थापक आप थे बहलोल लोधी थे। बहलोल लोधी का लड़का सिकंदर लोधी था। सिकंदर लोधी का लड़का इब्राहिम लोधी था। यही आपका अंतिम था। विकल्प आपका ए नंबर होगा। आगे बढ़ते हैं। मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना आपकी की गई थी छह नंबर का, उन्नीस सौ छह में की गई थी। विकल्प आपका पहले ही आंसर आपका सही होगा। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर देखिए आपको बताना निम्न में से कौन संथाल विद्रोह के एक नेता थे? संथाल विद्रोह के एक नेता थे, यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है। हाँ यहाँ पर देखिए हमारे बीच रिंकी टेक्निकल, चलिए बिल्कुल देखिए जवाब दे रही हैं, बिल्कुल सही जवाब देते रहिए। और यहाँ पर देखिए सेवन नंबर का जवाब दिया जा रहा है, सेवन नंबर का आपका बी नंबर हो जाएगा सिद्धू मांझी, विकल्प आपका बी नंबर करेक्ट आंसर आपका होगा। संताल विद्रोह के नेता थे आपके सिद्धू मांझी, विकल्प आपका बी नंबर करेक्ट आंसर आपका होगा। हाँ यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न बताना है, निम्न में से स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने वाले पश्चिम बंगाल के क्रांतिकारी की पहचान करिए। एट नंबर का जवाब क्या होगा? तो यहाँ पर आपका हो जाएगा खुदीराम बोस, विकल्प आपका डी नंबर राइट आंसर आपका होगा। पश्चिम बंगाल संबंधित आपके थे खुदीराम बोस, अब मुजफ्फरपुर बम कांड में इन्हें फांसी की सजा आपकी दी गई थी। नेक्स्ट प्रश्न बताइए, बारदोली किसान सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? कई बार आपके प्रश्न करवा चुके हैं, है ना। यहाँ पर देखिए नाइन नंबर का जवाब हमारे बीच आ चुका है, वल्लभ भाई पटेल, बिल्कुल सही जवाब है। किस नेता ने हमें सी आर फार्मूला दिया? सी आर फार्मूला के बारे में हमने कई बार आपको बताया है, है ना। सी आर फार्मूला यानी सी राजगोपालाचारी, शॉर्टकट है ये सी आर फार्मूला। देखिए राजगोपालाचारी ने गांधी जी की स्वीकृति से कांग्रेस और मुस्लिम लीग के समझौते की योजना प्रस्तुत की थी, जिसे हम सी आर फार्मूला कहते हैं। दस नंबर का जवाब यहाँ पर आपका होगा, हाँ ये नौ, दस नंबर है, दस नंबर का सी राज राजगोपालाचारी। आगे बढ़ते हैं, नॉर्वे की राजधानी सिंपल है, ओस्लो। बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्व देशांतर भारत के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? बारह नंबर का देखिए जवाब देना है, ये इसलिए महत्वपूर्ण है, ये भारतीय मानक समय का निर्धारण करता है, ये भारतीय मानक समय का निर्धारण करता है, इसीलिए महत्वपूर्ण है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की साक्षरता दर कितनी थी? क्वेश्चन नंबर देखिए तेरह नंबर में जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? तो तेरह नंबर का जवाब आपका हो जाएगा ए नंबर। तेरह नंबर का ए नंबर जिनका भी आ रहा है बिल्कुल सही जवाब है, तिहत्तर परसेंट आपका होगा। आगे बढ़ते हैं, हाँ बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया। वीडियो को देखिए, जो लोग बाद में आ रहे हैं लाइक जरूर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? चौदह नंबर का आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा उड़ीसा में। विकल्प आपका यहाँ पर क्या होगा? सी नंबर करेक्ट आंसर आपका होगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? है ना, यहाँ पर देखिए आपका उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बिहार ये सब करते हैं, लेकिन जो आपका असम दिया है ना ये नहीं करता है। आंसर आपका क्या होगा? हाँ देखिए असम जो है बांग्लादेश तथा भूटान के साथ अपनी सीमा साझा करता है, याद रखिएगा। आंसर यहाँ पे डी नंबर आपका होगा। भारत के संविधान में की संशोधन के अंतर्गत वस्तु एवं सेवा कर लगाया गया था, है ना। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है जीएसटी। जीएसटी जो है आपका एक जुलाई 2017 को लागू हुआ, लेकिन पूछा गया है कि संशोधन का 16 नंबर का देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा?
देखिए यहाँ पर आपका आंसर होगा एक सौ एकवां। याद रखिएगा हंड्रेड में से एक आपको जोड़ देना है। एक सौ एकवां जो संशोधन था उसके अंतर्गत सेवा जीएसटी मतलब लगाया गया था, है ना। अब यहाँ पर एक प्रश्न और बनता है, वो प्रश्न बनता है कि कौन सा संविधान संशोधन है। देखो यहाँ पर किस संशोधन के अंतर्गत आपका किया गया एक सौ एकवां, लेकिन जो संशोधन आपका था ये एक सौ बाईसवां था। कौन सा था? एक सौ बाईसवां था, एक सौ बाईसवां, है ना। याद रखिएगा एक सौवें संविधान संशोधन है आपका और एक सौ बाईसवां संशोधन विधेयक है, ठीक है ना। एक सौ बाईसवां क्या है आपका? संशोधन विधेयक है। आगे बढ़ते हैं। एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? हाँ यहाँ पर देखिए जवाब देना, राइट आंसर क्या होगा? एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? सेवेंटी नंबर का जवाब होगा वित्त सचिव होते हैं। बिल्कुल सही जवाब दिया गया, ये आंसर आपका सी नंबर होगा। भारत के वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? प्रथम प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष बताना, एट्टी नंबर का जवाब क्या होगा, है ना। यहाँ पर देखिए आर्टिकल 280 अनुच्छेद दो सौ अस्सी में ये बताया गया है कि भारत में एक वित्त आयोग होगा जिसका कार्यकाल पाँच वर्ष होगा, ठीक है ना, ये बताया गया है। और यहाँ पर आपको बताना है इस समय पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह हैं, लेकिन यहाँ पर प्रथम पूछा गया है तो प्रथम आपके थे के सी नियोगी, याद रखिएगा विकल्प आपका बी होगा, बिल्कुल सही जवाब है। यहाँ पर देखिए आपको बताना P M S B Y का विस्तारित रूप क्या है, 19 नंबर में जवाब देना है। तो इसका मतलब होता है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना होता है, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। आगे बढ़ते हैं। पंडित दीनदयाल उपाध्याय उन्नत कृषि शिक्षा योजना का उद्देश्य क्या है? 20 नंबर का देखिए जवाब देना है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय उन्नत कृषि शिक्षा योजना का उद्देश्य यही है, कृषि क्षेत्र को बढ़ावा देना है। कृषि क्षेत्र क्या है? बढ़ावा देना है। आंसर आपका क्या होगा, है ना, कृषि शिक्षा को, कृषि शिक्षा को यानी कृषि शिक्षा को बढ़ावा देना है, विकल्प आपका सी नंबर होगा, ठीक है ना। इस योजना की शुभारंभ आपका हुआ था 2016 में, ये भी याद रखिएगा, स्टार्टिंग आपका 2016 में हुआ था। हाँ कुछ लोग सी नंबर बता रहे हैं, सी नहीं बी नंबर होगा, है ना। 20 नंबर का, एक सेकेंड, 20 नंबर का सी होगा, हाँ सी तो हमने भी बताया है, सी होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में भारत को इंडिया भी कहा गया है? कौन से आर्टिकल में कहा गया है? आर्टिकल नंबर फर्स्ट में कहा गया है। आंसर यहाँ पर क्या होगा आपका? ए नंबर वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। भारत राज्यों का संघ है, यूनियन है। आगे बढ़ते हैं। किस मौलिक अधिकार के तहत कानून के नजर में सभी लोग, है ना, कानून के नजर में सभी लोग समान है? तो यहाँ पर सिंपल है, यहाँ पर आपका होगा समता का अधिकार। आर्टिकल नंबर 14 से लेकर 18 के बीच में आपका है समता का अधिकार। आगे बढ़ते हैं। हाँ छह मौलिक अधिकार है, ये भी याद रखिएगा। और ये कहाँ से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है, यूएसए से लिया गया है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित में से भारत के पूर्व राष्ट्रपति कौन है? है ना, पूर्व राष्ट्रपति आपको बताना इनमें से कौन है? राजीव गांधी, इंदिरा गांधी, ये तो प्रधानमंत्री हैं, ये आपके थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। लोकसभा स्थगित करने का अधिकार किसे है? है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है राइट आंसर क्या होगा चौबीस नंबर का, और चौबीस नंबर का जवाब यहाँ पर आपको हो जाएगा राष्ट्रपति को है, है ना, राष्ट्रपति बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से किस राज्य ने सर्वप्रथम पंचायती राज अपनाया था? तो यहाँ पर आपका राजस्थान का नागौर जिला, कई बार करवा चुके हैं। विकल्प आपका आंसर सही होगा दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। आगे बढ़ते हैं। दर्पण, दर्पण लिखा हुआ है कारों की हेडलाइट में प्रयोग किया जाता है, छब्बीस नंबर का आंसर क्या होगा? है ना, जैसे आपने स्कूटर देखा है, मोटर गाड़ियां देखी होंगी, इनमें जो आपके आपको जो हेडलाइट लगा होता है ना शीशा, वो कौन से लेंस का होता है? कह रहे हैं अवतल लेंस होता है, अवतल दर्पण होता है, बिल्कुल सही बता रहे हैं, <clears throat> बिल्कुल सही जवाब दिया जा रहा है, यहाँ पर डी नंबर होगा। हाँ, अवतल लेंस होगा, ठीक है ना। और उत्तल दर्पण जो होता है ना, जो गाड़ियों के बगल में साइड में शीशा लगा रहता है, पीछे का ट्रैफिक देखना है कौन सी गाड़ी आ रही है, तो वहां पे आपका उत्तल लगाया जाता है, लेकिन यहाँ पर हेडलाइट की बात करेंगे तो अवतल लगाया जाता है। बिल्कुल सही जवाब दिया गया। आगे बताइए, प्रत्यावर्ती धारा एसी को डीसी में बदलने के लिए कौन सी युक्ति यानी कौन सी डिवाइस प्रयोग किया जाता है? है ना, याद रखिएगा एसी को डीसी में हमेशा रेक्टिफायर बदलता है। रेक्टिफायर होता क्या है, कई सारे डायोडों का ग्रुप होता है, उसे हम रेक्टिफायर कहते हैं। लेकिन जब हम कहेंगे एसी को डीसी में कौन बदलता है, तो आपका इन्वर्टर होता है। एसी को सॉरी डीसी को एसी में इन्वर्टर बदलता है और एसी को डीसी में आपका रेक्टिफायर, दोनों चीजें याद रखिएगा। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहते हैं? सूखी बर्फ कहते हैं। विकल्प आपके यहाँ पर डी नंबर सही होगा। शरीर में यहाँ पर रिक्त स्थान है, गंभीर कमी के कारण क्वाशियोरकोर होता है, है ना, ये आपका होता है। उनतीस नंबर का देखिए जवाब देना है। उनतीस नंबर का जवाब हमारे बीच आ चुका है प्रोटीन की, है ना, ये कई बार करवा चुके हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मांसाहारी पादप है? मांसाहारी पादप की बात करेंगे तो आपका वीनस फ्लाई ट्रैप होगा। विकल्प आपका ए नंबर करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। अंधेर नगरी के लेखक कौन है? छत्तीस नंबर देखिए आपको बताना है। अंधेर नगरी आपने खूब पढ़ा होगा, है ना, अंधेर नगरी पढ़ा होगा, चौपट राजा वाला। तो यहाँ पे आंसर क्या है? अंधेर नगरी वाला। छब्बीस नंबर का आपका क्या ये छत्तीस नंबर का आंसर क्या होगा? कह रहे हैं सी नंबर होगा। देखते हैं सी है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का है, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। सूर्योदय का संधि विच्छेद बताइए क्या होगा सैंतीस नंबर का। तो सूर्योदय क्या होगा? सैंतीस नंबर का जवाब क्या होगा बताइए। हाँ बिल्कुल देखिए जवाब बिल्कुल सही दिया जा रहा है, है ना। सूर्य प्लस उदय गुण संधि है, सूर्य प्लस उदय गुण संधि, बी नंबर है। अच्छा सूर्य बता रहे हैं, अच्छा अच्छा अड़तीस नंबर का बता रहे हैं, चलो अड़तीस का आपका सी है, है ना। दाता शब्द का स्त्रीलिंग क्या होता है? दात्री होता है। आगे बढ़ते हैं। जो किए गए उपकार को मानता हो उसके लिए एक शब्द क्या होता है? उनतालीस नंबर में देखिए बताना है। उसके लिए आपका क्या होता है? कृतज्ञ होता है, है ना। जो उपकार को मानता हो कृतज्ञ होता है। उनतालीस नंबर का बी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। निम्नलिखित में से कौन शब्द सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है? चालीस नंबर में देखिए आपको जवाब देना है। चालीस का आंसर क्या होगा?
ये जो पद्मा लिखा है ना, ये लक्ष्मी का पर्यायवाची होता है, सरस्वती का थोड़ा होता है। महाश्वेता, भारती, वीणा, पाणी, ये सब आपके सरस्वती के होते हैं। आंसर आपका सी नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। नेक्स्ट प्रश्न बताइए। अप्रैल 2022 में नई दिल्ली में आयोजित अमृत समागम सम्मेलन के दौरान किस पोर्टल का शुभारंभ किया गया? इक्यावन नंबर का देखिए जवाब देना है और यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा उत्सव। इक्यावन नंबर का जिनका भी जवाब ए नंबर आ रहा है समझ जाइए बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं। फिफ्टी वन का ए नंबर बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। हाँ ना, ये नई दिल्ली में आपको हुआ था। आगे बढ़ते हैं। जनवरी 2022 में जारी भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत में कौन राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से सर्वाधिक वनावरण के संदर्भ में पहले स्थान पर है? है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है बावन नंबर का जवाब क्या होगा। बावन नंबर का आपका एमपी है, मध्य प्रदेश, बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। एक से लेकर चार अप्रैल 2022 के मध्य तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद किस देश की राजकीय यात्रा पर रहे? है ना, ये प्रश्न देखिए अब आपका ओल्ड हो चुका है। रामनाथ कोविंद जो है अब आपके चौदहवें राष्ट्रपति थे, अब नहीं है, पंद्रहवें आपके द्रौपदी मुर्मू हो चुकी हैं, इसलिए प्रश्न आपका अब नहीं पूछेगा, है ना, ये प्रश्न को आप कट कर दीजिए। अप्रैल 2022 में Stockholm International Peace Research Institute द्वारा जारी विश्व सैन्य खर्च प्रवृत्तियाँ रिपोर्ट 2021 के अनुसार विश्व के सर्वाधिक सैन्य खर्च वाले देशों में भारत का कौन सा स्थान है? कौन सा स्थान है आपको बताना है। 54 का आंसर क्या होगा? तो अगर आपका जवाब अगर तीसरा है तो समझ जाइए बिल्कुल सही जवाब आप दे रहे हैं। 54 का आपका तीसरा होगा, बिल्कुल राइट आंसर आपका है। अब पहले नंबर पे आपका, पहले नंबर पे आपका यूएसए है, अमेरिका है, और दूसरे नंबर पे आपका चीन है, याद रखिएगा, और तीसरे नंबर पे भारत। आगे बढ़ते हैं। अप्रैल 2022 में किस बैंक ने वित्तीय समावेशन के लिए समाधानों समाधानों के सह सृजन तथा नवोन्मेषण के लिए फिनटेक फिनटेक स्टार्टअप समुदाय के साथ सहयोग करने हेतु एक संयुक्त पहल, है ना, फिनक्लूशन लॉन्च किया है? पचपन नंबर का आपका जवाब देना है क्या होगा, और पचपन का जवाब भी आ चुका है। पचपन का बताया जा रहा है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं। फरवरी 2022 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, जिसे आप इसरो कहते हैं, ने ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान सी फिफ्टी टू के माध्यम से किस उपग्रह का सफल प्रक्षेपण किया है आपको बताना है। छप्पन नंबर का जवाब क्या होगा? छप्पन नंबर का जवाब अगर आपका जवाब E O S zero four है तो समझ जाइए बिल्कुल सही जवाब है। हाँ देखिए जवाब बिल्कुल सही आ रहे हैं। करंट है, करंट में हो सकता है काफ़ी लोग नहीं पढ़े होंगे, लेकिन करंट भी आपको पढ़ना पड़ेगा। फरवरी 2022 में प्रसिद्ध पार्श्व गायिका गायिका लता मंगेशकर का निधन हो गया। उन्हें भारत रत्न सम्मानित किया गया था, कब दिया गया था, है ना। अब देखिए दीनानाथ पुरस्कार भी आपका स्टार्ट हुआ है इन्हीं के मतलब नाम पे, और इसके बाद ये प्रधानमंत्री जो मोदी जी हैं इन्हीं को पहले दिया गया है। अब यहाँ पर लेकिन पूछा गया है भारत रत्न कब सम्मानित किया गया था, सत्तावन नंबर में बताना है। सत्तावन का जवाब हमारे बीच आ चुका है, कह रहे हैं 2001 में, 2001 में सत्तावन नंबर, हाँ बिल्कुल सही है। चलिए बिल्कुल सही जवाब दिया गया है, हाँ बिल्कुल राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये बताइए 1999 में इन्हें क्या मिला था? देखते हैं आप लोगों का जीके चेक करते हैं, है ना, थोड़ा मेमोरी चेक कर लेते हैं। उन्नीस सौ उन्नीस में इन्हें क्या मिला था?
उन्नीस सौ निन्यानवे में, सॉरी उन्नीस सौ निन्यानवे में क्या मिला था? कमेंट करिए, देखते हैं किसका आएगा जवाब, है ना। अभी हम दो मिनट देख रहे हैं, तब तक आगे बढ़ते हैं। अप्रैल 2022 में कहाँ पहली बार राष्ट्रीय राजधानी के बाहर राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की बैठक आयोजित हुई, है ना। यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है अट्ठावन नंबर का जवाब क्या होगा। तो यहाँ पर पक्के बाघ अभ्यारण्य, है ना, पक्के बाघ अभ्यारण्य। फ्रांस अवार्ड नहीं नहीं, इन्हें मिला था पद्म विभूषण मिला था उन्नीस सौ निन्यानवे में लता मंगेशकर जी को पद्म विभूषण मिला था, ठीक है, पद्म विभूषण याद रखिएगा। और पद्म भूषण मिला था उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ नवासी में दादा साहब फाल्के पुरस्कार भी मिल चुका है, कई पुरस्कार मिले थे। आगे बढ़ते हैं, ये जो पक्के बाघ अभ्यारण्य वाला समझ गया ना, इसका आंसर क्या होगा? लिखा हुआ था 2022 में कहाँ पहली बार राष्ट्रीय राजधानी के बाहर राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की बैठक आयोजित हुई, है ना, यह अरुणाचल प्रदेश में आपका है, ठीक है ना, पक्के बाघ अभ्यारण्य। आगे बढ़ते हैं, फरवरी 2022 में केंद्र सरकार के द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 और 2021-22 की बजट घोषणाओं के अनुरूप वयस्क शिक्षा के लिए शुरू की गई नई योजना नव भारत साक्षरता कार्यक्रम की अवधि क्या है? इसका टाइम पीरियड आपको बताना है। तो ये आपकी अवधि जो है 2022 से लेकर 2027 तक है, यानी ऑप्शन आपका डी नंबर वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा, है ना। आगे बढ़ते हैं, फरवरी मार्च 2022 के मध्य पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा 2022 का आयोजन कहाँ पर किया गया, है ना। 28 फरवरी से लेकर दो, 2 मार्च 2022 के मध्य जो पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा 2022 का जो आयोजन है आपका नैरोबी में किया गया। नैरोबी कहाँ है? केन्या की कैपिटल है नैरोबी। केन्या एक देश है, उसकी राजधानी नैरोबी में आपका हुआ है। डेनमार्क की राजधानी क्या है? यहाँ पर देखिए इकसठ नंबर का जवाब देना है। डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन है, है ना, कई बार हमने करवाया है, कोपेनहेगन है। आंसर आपका यहाँ पर ए नंबर करेक्ट आंसर आपका होगा। भांगड़ा यहाँ पर देखिए बताना है, भांगड़ा का लोक नृत्य है। बासठ नंबर का देखिए बताना है, तो भांगड़ा पंजाब का, ये पंजाब का लोक नृत्य है, ऑप्शन बी होगा। यूनिसेफ की स्थापना किस वर्ष हुई थी, है ना, यूनिसेफ की स्थापना किस वर्ष हुई थी, है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना राइट आंसर क्या होगा। इसकी स्थापना आपकी उन्नीस सौ छियालीस में हुई थी। यूनिसेफ का अगर हम पूछते हैं मुख्यालय, तो इसका मुख्यालय आपका न्यूयॉर्क, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है, याद रखिएगा। एक आपका यूनेस्को है, ये यूनिसेफ है, एक आपका यूनेस्को है। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में है, यूनिसेफ का मुख्यालय आपका न्यूयॉर्क यानी अमेरिका में है। दोनों चीजें अच्छे से याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कौन सा है? चौसठ नंबर में बताना है, तो ये आपका भारत रत्न है। इसके बाद आपका पद्म विभूषण इस तरीके के आते हैं, लेकिन आपका भारत रत्न पहले नंबर पे है। आगे बढ़ते हैं, रूमी दरवाजा कहाँ पर स्थित है? पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्म श्री, है ना, इस तरीके के अवार्ड आपके होते हैं ना, तो पहले नंबर पे आपका सबसे पहले आपका भारत रत्न ही आता है। रूमी दरवाजा कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। पैंसठ नंबर जवाब क्या होगा? ये आपका उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में स्थित है। विकल्प आपका बी नंबर होगा। बिल्कुल सही जवाब दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है छाछठ नंबर, रामनाथ गोयनका पुरस्कार किस क्षेत्र में योगदान के लिए प्रदान किया जाता है, है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है, ये पत्रकारिता क्षेत्र में योगदान के लिए प्रदान किया जाता है। आंसर आपका पत्रकारिता होगा।
पुस्तक गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के लेखक कौन है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है इसके नवदीप सिंह गिल, कई बार करवा चुके हैं, है ना, नवदीप सिंह गिल है, याद रखिएगा, गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के लेखक। मई 2022 में संपन्न हुई राष्ट्रीय football championship hero Santosh trophy 2021-22 का खिताब, 2021-22 का खिताब किस टीम ने जीता है? अड़सठ नंबर देखिए जवाब देना है, राइट आंसर क्या होगा? है ना, ये देखिए केरल में आपकी संपन्न हुई थी प्रतियोगिता, है ना, इसमें आपको जो जीता है केरल ने पश्चिम बंगाल को पराजित किया, यानी केरल जीता है और किसको हराया था? वेस्ट बंगाल को। आगे बढ़ते हैं, मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता है? उनहत्तर नंबर के देखिए जवाब देना, राइट आंसर क्या होगा? और मिस वर्ल्ड 2021 प्रतियोगिता खिताब जो है पोलैंड की जो है कैरोलिना विलावस्का, है ना, कई बार करा चुके हैं, आपका आंसर सी नंबर होगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्ड की स्थायी समिति की सड़सठवीं बैठक में प्रतिवर्ष की स्थिति को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाए जाने की घोषणा की गई है। सत्तर नंबर का जवाब क्या होगा? तो ये आपका है पाँच अक्टूबर, है ना, पाँच अक्टूबर। और देखिए पाँच अक्टूबर को एक और दिवस मनाया जाता है, बताइए कौन सा दिवस मनाया जाता है? है ना, पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस भी मनाया जाता है, ठीक है ना। शिक्षक दिवस तो पाँच सितंबर को मनाया जाता है, लेकिन विश्व शिक्षक दिवस की बात करेंगे, विश्व शिक्षक दिवस तो वो आपका पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है।